सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे भाई Wipro लिमिटेड को लेकर। Wipro लिमिटेड के अंदर आप लोग देखोगे भी सुबह सुबह जो ओपनिंग हुई है वो दस परसेंट की तेजी के साथ हमें देखने को मिली है। और उसके बाद आप लोग देखोगे साढ़े नौ बजे के आसपास जो स्टॉक है वो फिर से एक अच्छी खासी रैली में हमें दिखाई दी है। और ऊपर में जो स्टॉक है ये आप लोग देखोगे लगभग पाँच सौ बीस प्लस निकला है भाई, ठीक है, पाँच सौ बीस प्लस जो इसका हाई रहा ना आज को वो है पाँच सौ उनतीस रुपये का। तो गजब की स्टॉक में रैली बनी है। तो आप लोग देखो भी तेजी क्यों बन रही है स्टॉक में, ये आपने देखे होंगे भी इसके रिजल्ट आए थे पीछे शुक्रवार के दिन मार्केट क्लोजिंग के बाद, और उस रिजल्ट्स के कारण ही आप लोग देखोगे इस स्टॉक में जो मोमेंटम है ये हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इतनी शानदार जो रैली बनी है ना स्टॉक में, वो रिजल्ट्स की वजह से बनी है। तो रिजल्ट्स के कारण आप लोग देखोगे इस स्टॉक में अभी और तेजी के जो मोमेंटम वो बन सकते हैं। यहाँ पर कोई प्राइस बैंड नहीं है अभी इसका, कहीं आपको लगे दस परसेंट है, पंद्रह परसेंट है, बीस परसेंट है, पच्चीस परसेंट है, इसकी कोई प्राइस लिमिट नहीं है। ये स्टॉक क्या पता अभी तीस परसेंट तक भी जा सकता है, पच्चीस परसेंट तक भी ऊपर में जा सकता है, और क्या पता जो इतने इसमें गिरावट भी आ सकती है। लेकिन अभी टाइम अगर आपकी होल्डिंग है या फिर आपने पीछे स्टॉक को खरीद रखा है और जिस प्रकार से I T sectors के रिजल्ट्स आ रहे हैं उन सबको देखते हुए मार्केट में भी गजब का जो मोमेंटम है ना भाई वो हमें देखने को मिल रहा है। तो ये जो तेज़ी है मार्केट के अंदर या फिर इन शेयरों के अंदर वो ऐसी ही नहीं है भाई, ये आने वाले टाइम में और भी हमें ज़बरदस्त देखने को मिलेगी। इसलिए मैंने आपको पहले भी बोला था कि लॉन्ग टर्म के लिए अगर ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है तो रखिए भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वहीं आप लोग देखोगे भी जो I R F C है, I R E D है, उन शेयरों में भी गजब के मोमेंटम हमें देखने को मिल रहे हैं और ये रैली आगे भी ऐसी ही बरकरार रहेगी। तो इस स्टॉक के आगे के क्या टारगेट रहने वाले हैं, क्या करंट प्राइस के ऊपर अभी के टाइम जो ये ग्यारह बारह परसेंट की तेजी पर हमें दिखाई दे रहा है, क्या इस रैली में स्टॉक को पकड़ना सही है या फिर नहीं है, तो चलिए वो देखते भी चार्ट्स के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी स्टॉक के जो सपोर्ट वगैरह निकले नीचे में, अगर आपने अभी टाइम स्टॉक को पकड़ लिया है, ठीक है, एंट्री ले ली इसके अंदर, तो यहाँ पर आपको जो अभी ज़्यादा कुछ टेंशन वाली बात नहीं रखनी है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको जो अभी करना क्या कि जैसा वैसा स्टॉक को अगर आपने पकड़ रखा है अभी के टाइम, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, अगर नीचे में सपोर्ट की अगर बात करें तो पाँच सौ छः रुपये का पहला सपोर्ट और दूसरा रहेगा चार सौ चौरासी रुपये का। इसलिए आपको जो अभी पाँच सौ छः रुपये का सपोर्ट पकड़ के चलना चाहिए। अगर ये लेवल कटे तो ही स्टॉक से एग्जिट करने के बारे में सोचना, अदरवाइज ऊपर में शेयर है तो अभी अपने होल्डिंग बनाए रख सकते हो, स्टॉक में और तेजी के मोमेंटम बन सकते हैं। जी हाँ, और तेजी के मोमेंटम बन सकते हैं अगर आपकी होल्डिंग है तो मैं बोल रहा हूँ भाई। अगर फ्रेश एंट्री के बारे में सोच रहे हो, देखो भाई स्टॉक ग्यारह बारह परसेंट दस परसेंट से ऊपर में है, तो इतनी हाई लेवल के ऊपर जो अभी स्टॉक के अंदर एंट्री लेना थोड़ा सा खटक नहीं रहा है, तो इसलिए थोड़ा सावधानी के साथ हमें जो अभी ऊपर में काम करना है। अभी के टाइम अगर होल्डिंग है या फिर लेने के बारे में सोच रहे हो तो ये तरीका बेस्ट है भाई, ठीक है। तो पाँच सौ छः रुपये का नीचे में सपोर्ट पकड़ के चलना पड़ेगा और सेकंड सपोर्ट अभी चार सौ चौरासी, जो आपको बेटर लगे उस हिसाब से चलिए। And thank you for watching the video.